हेलो विवर्स वेलकेम टू माई यूटूब चैनल आज मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहे हूँ आखिर क्यों शनी देव को तेल चड़ाते हैं इसके साथ ही शनी देव को तेल चड़ाते समय आपको क्या-क्या साफधानी बरतनी चाहिए प्राचीन मानता है कि शनी देव की किर्पया प्राप्ध करने के लिए हर शनी वार को शनी देव को तेल चड़ाना चाहिए जो व्यक्ति ऐसा करते हैं उन्हें साड़े साती और धैया में भी शनी की किर्पया प्राप्ध होती है लेकिन शनी देव को तेल क्यों चड़ाते हैं इसको लेकर हमारे ग्रंतों में अनेक कथाई हैं इन में से सरवादिक परचलिक कथा का संबंद रामायन काल और हनुमान जी से है सास्तरों के अनुसार रामायन काल में एक समय शनी को अपने बल और प्राकरम पर घमंड हो गया था उस कार में हनुमान जी के बल और प्राकरम की कीरती चारो दिशाओं में फैली हुई थी जब शनी को हनुमान जी के संबंद में जानकारी प्राप्थ हुई तो शनी बजरंग बली से युद करने के लिए निकल पड़े एक शांत स्तान पर हनुमान जी अपने स्वामी श्री राम की भक्ती में लीन बैठे थे तब ही वहाँ शनी देव आए और उन्होंने बजरंग बली को युद के लिए ललकारा युद की ललकार सुनकर हनुमान जी ने शनी देव को समझाने का प्रयास किया लेकिन शनी नहीं माने और युद के लिए आमंतरित करने लगे अंत में हनुमान जी भी युद के लिए तयार हो गए दोनों के बीच घमासान युद हुआ हनुमान जी ने शनी को बुरी तरह परास्त कर दिया युद में हनुमान जी द्वारा किये गए प्रहारों से शनी देव के पूरे शरीर में भेंकर पीडा हो रही थी इस पीडा को दूर करने के लिए हनुमान जी ने शनी को तेल दिया इस तेल को लगाते ही शनी देव की समस्त पीडा दूर हो गई तब इसे शनी देव को तेल अर्पित करने की परंपरा प्रारंब हुई शनी देव पर जो भी व्यक्ति तेल अर्पित करता है उसके जीवन की समस्त परेशानिया दूर हो जाती है और धन अभाव खतम हो जाता है शनी देव की प्रतिमा को तेल चढ़ाने से पहले तेल में अपना चेहरा अवश्य देखें ऐसा करने पर शनी के दोशों से मुक्ति मिलती है धन संबंदी कारियों में आ रही रुकावटे दूर हो जाती है और सुक्षम्रदी बनी रहती है जोति शास्तर के अनुसार हमारे शरीर के सभी अंगों में अलग-अलग ग्रहों का वास होता है यानि अलग-अलग अंगों के कारक ग्रहे अलग-अलग हैं शनी देव तोचा, दात, कान, हड़ियां और घुटनों के कारक ग्रहे हैं यदि कुंडली में शनी अशुब हो तो इन अंगों से संबंदित परिशानिया वक्ति को झेलनी परती हैं इन अंगों की विशे देखबाल के लिए हर शनीवार तेल मालिश की जानी चाहिए शनी को तेल अर्पित करने का यही अर्थ है कि हम शनी से संबंदित अंगों पर अभी तेल लगाएं ताकि इन अंगों को पीडाओं से बचाया जा सके मालिश करने के लिए सरसों के तेल का उपयोग करना स्रेश रहता है तो दोस्तों आज मैंने आपको इस वीडियो में बताया है आखिर क्यों शनी देव पर तेल चड़ाते हैं अगर आपको मेरे द्वा कि झाड़ च शनी देवर जिन के एख स सकते हैं यह झावाँ से बचागरते हैं औला हैं अजिध झावार क मैं सूल रखनीयाओ क पाणीश देवर ते दूंवर जिग्ट को वाव यंवरा जायाएं पताल को जा आवाएंवर पलाव ए्वरा क्यवर किसे दूभ ते पलादृ